आप सभी को मेरा नमशकार और आज के इस 9 मिनिट के वीडियो में आपके बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर और इनो फूर्ट सॉल्ट को लेके सभी के सभी डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। इन्हें कहां इस्तिमाल करना हैं। दोनों को आपस में सबस्टिट्टीट किया जा सकता है या नहीं, हम बेकिंग पाउडर के जगे पे इनों का इस्तमाल कर सकते हैं या नहीं, ये सारे के सारे डाउट्स आज क्लियर होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। मैं हूँ आपकी कुकिंग पाउडर मनीशा और आप देख रहे हैं, सिंपलिफायर कुकेंगी. तो सबसे पहले हम जानेंगे बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर के कॉमन यूज के बारे में. बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा जो है, वो एक टाइब का राइजिंग एजन्ट है. यानि कि किसी भी रेसिपी को आपको फ्लफी स्पॉझी बनाना हो, तब आपको बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल करना होता है. कौन सी चीज में क्या यूज करना है, वो हम आगे बात करेंगे. लेकिन फिलहाल मैं बता दूँ के बेकिंग सोडा जो होता है वो क्विक रियक्शन के लिए होता है और बेकिंग पाउडर जो होता है वो स्लो पकाने वाली चीज में यूज किया जाता है कभी-कभी हम इन्हें पकॉड़ों में भी इस्तमाल करते हैं ताकि अच्छे से फ्लफी बने साथ ही साथ केक्स, कुकीज ये सारी जो चीज़े होती है इसमें भी बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर का इस्तमाल किया जाता है चलिए देखते हैं कि इसमें होता क्या है सबसे पहले देखते हैं कि बेकिंग सोडा में क्या होता है तो बेकिंग सोडा जो है वो सोडियम बाइकार्बोनेट है यानि कि साइन्टिफिक लैंगविज में इसे सोडियम बाइकार्बोनेट कहा जाएगा और बेकिंग पाउड स्टार्च होता है और इसी वज़े से बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर से तीन गुना जादा स्ट्रॉंगर होता है अब बारी आती है इसे पहचानने की तो बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर दोनों अलमोस दिखने में एक जैसे होते हैं फिर पता कैसे करें कि बेकिंग प पाउडर जो होता है उसमें जैसे कि मैंने बताया तीन इंग्रीडियन्स होते हैं बेकिंग सोडा होता है उसके साथ एक एसिडिक एजिंट होता है और उसके साथ होता है कॉन स्टार्च अगर आपको पता है कि कॉन स्टार्च का टेक्शर कैसा होता है चूने पे तो आप इज तरीके से हाथों में लेंगे तो आपके हाथों पे एक पाउडरी फॉर्म छूट जाएगा इसका तो इसे तरीके से आप पता कर सकते हैं कि बेकिंग पाउडर कौन सा है इसे छूने पे आपको बिल्कुल भी दाना नजर नहीं आएगा और ये टेक्शर में काफी स्मूथ होत होता है चलिए अब बात करते हैं बेकिंग सोडा की तो बेकिंग सोडा दिखने में एकदम वाइट होता है जबकि बेकिंग पाउडर दिखने में थोड़ा सा ओफ वाइट होता है साथ ही साथ बेकिंग सोडा जो होता है वो थोड़ा सा टेक्शर वाला होता है यानि कि नमक की तरह थोड़ा सा दानेदार होता है जबकि baking powder जो होता है वो बिलकुल powdery form में होता है अगर आप इस तरीके से उंगलियों के बीच में baking soda को लेंगे तो बिलकुल भी इसका जो form है वो आपके हाथ पे रहेगा नहीं यानि कि इसके कंड ना के बराबर छुटेंगे आपके हाथों पे जबकि बेकिंग पाउडर में पूरा का पूरा आपके हाथों पे बिल्कुल टैलकम पाउडर की तरह चिपक सकता है तो ये तरीका हो गया इसे पहचानने क चलिए अब देखते हैं कि इसका रियक्शन के थूरू इसे हम कैसे पहचानेंगे सबसे पहले बात करें बेकिंग पाउडर तो बेकिंग पाउडर में अगर हम गरम पानी का इस्तमाल करते हैं या किसी भी गरम चीज इसमें अड़ करते हैं तभी इसमें बबल्स उठेंगे बबल सुटने के बाद में तुरंधी बबल सारे के सारे सेटल डाउन हो जाएंगे लेकिन जब आप इस स्टेज पे अगर आप इसे गरम करेंगे दोबारा तो इसमें फिर से बबल आ जाएंगे क्योंकि बेकिंग पाउडर जो होता है वो दो टाइम पे रियक्ट करता है फर्स्ट जब वो किसी लिक्विड के कॉन्टैक में आता है जैसे कि मैंने यहाँ पर पानी लिया अगर पानी ठंडा होगा तो यह बिल्कुल भी रियक्ट नहीं करेगा पानी गरम होगा तब ही यह रियक्ट करेगा तो यह देखिए ठंडा पानी मैं यहाँ पर एड़ करके दिखा रही हूँ जो कि बिल्कुल भी आप देख सकते हैं इसमें एक भी बबल आया नहीं है तो बेकिंग सोडा को हम किस तरीके से पहचाने, इसका रियक्शन की मैं अगर बात करूँ, तो सबसे पहले एक कटोरी में हम थोड़ा सा बेकिंग सोडा लेंगे, बेकिंग सोडा हमेशा खटी चीज के साथ ही रियक्ट करेगा, आप पानी ले, ठंडा ले, गरम ले, उससे इ जब तक इसमें कोई एसिडिक एजन्ट नहीं होगा, यह रियक्ट नहीं करेगा, यहाँ पर मैं बेकिंग सोडा के साथ में विनेगर आड कर रही हूँ, और तभी आप देख सकते हैं कि इसमें सडनली बबल्स उठेंगे, तो जब भी हमें फास्ट स्टीमिंग या फास्ट कोकिंग करनी होती है, जैसे कि ढोकला होता है, जो पंदरा मिनिट में बनके रेडी हो जाता है, तो उसमें आप बेकिंग सोडा का इस्तेमाल कर सकते हैं, ना कि बेकिंग पावडर का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बबल्स तुरंट सैटल डाउन भी हो गए हैं, तो और कर सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं जब से पहले baking powder का texture जैसे की मैंने आपको दिखाया काफी powdery form होता है इसका इससे substitute अगर आप करना चाहे अगर आप 1 teaspoon baking powder ले रहे हैं तो उसके सामने आप one third baking soda का इस्तमाल जरूर कर सकते हैं और दूसरी साइड अगर हम देखें के बेकिंग सोडा है हमारे पास और बेकिंग पाउडर नहीं है तो क्या करेंगे जैसे कि मैंने पहले आपको बताया के बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर के कमपैरिजन में काफी ज़्यादा स्ट्रॉंग होता है तो बिलकुल इसका उल्टा होगा अगर आप एक चम्मच बेकिंग सोडा ले रहे हैं तो उसके सामने आपको लेना होगा तीन चम्मच बेकिंग पाउडर जो कि बिलकुल ही खराब कॉंबिनेशन है मेरे हिसाब से baking powder और baking soda को दोनों को अलग-अलग इसलिए बनाया गया है ताकि इनका अलग-अलग इस्तमाल हो सके तो इन्हें आपस में swap करना is not a good idea अब हम बात कर लेते हैं ino food salt की जो की ino के नाम से काफी ज़ादा famous है यह हमें कब इस्तमाल करना चाहिए कौन सी recipe में हम इसे इस्तमाल कर सकते हैं और इसे किस product यानि की baking soda या baking powder दोनों में से किस के साथ substitute किया जा सकता है यह जो ino fruit salt है इसमें concentrated form में होता है baking soda उसके साथ होता है acid काफी concentrated form में जब यह liquid के contact में आता है तो तुरंत ही इसमें bubbles बनना start हो जाते हैं तो देखिए आप इसमें bubbles बन रहे हैं और काफी देर तक बनते ही रहेंगे क्योंकि यह बहुत जादा concentrated form में है तो इसलिए अगर आप इसे इस्तमाल करना चाहिए तो आप बिल्कुल कर सकते हैं baking soda की जगे पे ना कि baking powder की जगे पे तो I hope आपको यहां तक का concept clear हो चुका होगा कि हमें baking soda, baking powder और fruit salt इन तीनों का इस्तमाल कहां पर कितना करना चाहिए तो baking powder, baking soda और इनो फ्रूट salt के बारे में अगर आपको फिर भी कोई doubt रहा है तो मुझे comment करके ज़रूर से पूछ सकते हैं मैं आपसे every Tuesday and Saturday को मिलती हूँ, अब मैं मिलूंगी आपसे Tuesday को तब तक कि अपना बहुत सारा ख्याल रखें, exercise करें, अच्छा फूड खाएं, happy रहें, बाबाई करें आपसे बाई करें आपसे बाई करें दो करें आपसे। झाल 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 झाल